Hello friends, this is Chetan. आज के द हिंदू में एक आर्टिकल आया था और इसे मैंने आपको Telegram पे भी प्रोवाइड किया था, जिसमें Governor और प्रेसिडेंट के वीटो पावर के बारे में चिंता जताई गई थी। आप जानते होंगे कि कोई बिल तब एक्ट बनता है जब उस पर संवैधानिक प्रमुख हस्ताक्षर करे, कुछ अपवादों के साथ state लेवल पर Governor और नेशनल लेवल पर प्रेसिडेंट। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 200 में ये प्रावधान है कि जब राज्य विधानसभा द्वारा पारित कोई विधेयक राज्यपाल के समक्ष हस्ताक्षर के लिए भेजा जाएगा तो राज्यपाल या तो उस पर सहमति दे सकता है या फिर उसे विथहोल्ड करके रख सकता है या फिर प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए रिजर्व कर सकता है। लेकिन दिक्कत ये है कि अगर सहमति ना दे तो उसके बाद राज्य सरकारों की मुश्किलें बढ़ जाती है, क्योंकि संविधान विधानसभा द्वारा भेजे गए विधेयकों पर मंजूरी देने के लिए Governor पर टाइमलाइन प्रिस्क्राइब नहीं करता, और अगर ऐसा होता है तो राज्य सरकार की विधि निर्माण की शक्ति कमजोर पड़ने लगती है। इस news में इसी तरह के कुछ एग्जाम्पल दे रखे थे कि तमिलनाडु, केरल, तेलंगाना, पश्चिम बंगाल ये ऐसे राज्य हैं जिनके बहुत सारे विधेयक राज्यपाल की मंजूरी का इंतजार कर रहे हैं। फ्रेंड्स, जब केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त राज्यपाल विधानसभा द्वारा पारित किसी कानून पर सहमति नहीं देता तो ये देश की संघीय इमारत के लिए अच्छा नहीं माना जाता। Governor की मेन ड्यूटी ये है कि वहाँ इंश्योर करें कि state में इलेक्टेड government संविधान के दायरे में रहकर काम कर रही है या नहीं। अगर संवैधानिक दायरे में रहकर काम कर रही है तो राज्यपाल द्वारा बिलों में बेवजह देरी करना वाकई चिंता का विषय है, क्योंकि यहाँ देरी राज्यों के विकास के लिए खतरा साबित होती है। संविधान की समीक्षा के लिए राष्ट्रीय आयोग ने सिफारिश भी की थी कि विधेयकों पर राज्यपाल की सहमति के लिए एक समय सीमा होनी चाहिए। साथ में सरकारिया आयोग ने भी कहा था कि ऐसी समस्या से निपटने के लिए बिलों का ड्राफ्ट तैयार करते समय ही कंसल्ट कर लेना चाहिए ताकि कानूनों में इस तरह की देरी ना हो। ये news आपके प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। फिर एक news चाइना को लेकर थी कि China's new approach in Africa to focus on FDI over loans, यानी चाइना अपनी नई एफडीआई पॉलिसी के तहत अफ्रीका के कुछ देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए निवेश कर रहा है और ये एफडीआई छोटे उद्योग, बड़े उद्योग और ग्रीन डेवलपमेंट के लिए किया जाएगा। लेकिन ये news हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है? फ्रेंड्स, इस मैप को ध्यान से देखिए। चीन की ये एफडीआई नई अप्रोच पूरी तरह पूर्वी अफ्रीका पर केंद्रित है, यानी इरिट्रिया, इथोपिया और जिबूती, और ये कंट्रीज लाल सागर एवं गल्फ की खाड़ी से सीमा बनाती है। अब इस मैप को देखिए, ये रास्ते भारत को यूरोप तथा पूर्वी अफ्रीका से जोड़ते हैं, यानी अगर चीन का वर्चस्व यहाँ बढ़ता है तो भविष्य में चीन भारत के ट्रेड रूट को ध्वस्त कर सकता है, जो उसे अफ्रीका और यूरोप के देशों से जोड़ते हैं। इस news का यूज़ आप अपने इंटरव्यू और मेंस के इंटरनेशनल रिलेशन में कर सकते हैं। फिर आज के बिजनेस स्टैंडर्ड में जिंक स्मेल्टिंग को लेकर एक news आई थी, क्योंकि जिंक आपकी बेसिक साइंस का हिस्सा है और आपकी बेसिक साइंस को प्रीलिम्स में पूछा जाता है, इसलिए आपकी ये ड्यूटी बनती है कि आप इसे कंप्लीट करें। फॉर एग्जाम्पल, जिंक की परमाणु संख्या 30 है, यानी 30 है। ये एक रासायनिक तत्व है और राजस्थान के जावर क्षेत्र में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। जिंक के वैसे तो बहुत सारे अयस्क हैं, लेकिन कैलेमाइन और जिंक ब्लेंड अयस्क से जिंक को प्राप्त किया जाता है और जिस प्रोसेस से जिंक को प्राप्त किया जाता है उसे जिंक स्मेल्टिंग कहते हैं, यानी जिंक प्रगलन विधि। अगर जिंक के एप्लीकेशन की बात तो इससे धातुओं को जंगरोधी बनाना, यानी कि लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने से लोहे में जंग नहीं लगती, इससे लोहे की उम्र भी बढ़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आपने रेलवे स्टेशंस पर ये देखे भी होंगे। सेकंड, इसका मेजर यूज बैटरी बनाने में किया जाता है। इसका मतलब है भारत में इलेक्ट्रिक वाहन के क्षेत्र में इसका बड़े पैमाने पर यूज़ किया जाता है। फिर आज के फाइनेंशियल एक्सप्रेस में एक news आई थी कि how to become Vishwaguru. Friends, इस आर्टिकल में राइटर ने स्पेशली रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर फोकस किया और कहा कि रियल विश्वगुरु फिलहाल तो अमेरिका है, ना सिर्फ मिलिट्री कैपेसिटी में बल्कि टेक्नोलॉजी में भी। आप जानते होंगे कि भारत अटल इनोवेशन मिशन के तहत रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर काफ़ी ध्यान दे रहा है और एसडीजी नंबर 9.5 टारगेट भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट को इनकरेज करता है। लेकिन भारत की यात्रा अभी काफ़ी लंबी है, क्योंकि अमेरिका लगभग 580 बिलियन डॉलर, यूरोप साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर, चाइना 300 बिलियन डॉलर और भारत मात्र 18 billion dollar research and development पर खर्च करता है, जो कि महाशक्तियों से काफ़ी पीछे है। राइटर ने इजराइल का भी एग्जाम्पल दिया था कि वहाँ की economic growth mainly research and development पर फोकस्ड है, न सिर्फ डिफेंस सेक्टर में बल्कि एग्रीकल्चर सेक्टर में भी वहाँ बड़े पैमाने पर इनोवेशन और रिसर्च को बढ़ावा देता है। इस news का यूज़ आप अपने मेंस के पेपर 3 और इंटरव्यू के लिए कर सकते हैं। फिर आज के जनसत्ता में एक news आई थी कि एक सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक सड़क परिवहन और राजमार्ग में सबसे ज़्यादा, फिर रेलवे और फिर पेट्रोलियम में सबसे ज़्यादा परियोजनाएं देरी से चल रही है। ये news आपके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए इस news का यूज़ आप अपनी मेंस आंसर राइटिंग और इंटरव्यू के लिए कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.